नमस्ते, केम छो and welcome back to the series of confusing words. In today's video we will discuss these two confusing words which are uninterested versus disinterested. वैसे सुनने में आपको ये दोनों वर्ड्स एकदम सिमिलर लगेंगे, दोनों के मीनिंग्स भी शायद आपको सेम लगेंगे, लेकिन इन दोनों के मीनिंग्स में बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं इनका यूज़ किस तरह से किया जाता है। तो सबसे पहले हम इन दोनों की मीनिंग्स को समझने की कोशिश करते हैं। तो Uninterested का मतलब होता है नॉट इंटरेस्टेड, यानी कि इंटरेस्टेड नहीं होना। ओके, तो सिंपली इंटरेस्टेड का अपोजिट वर्ड होता है Uninterested. लेकिन अगर बात करें Disinterested की, तो इसका मतलब होता है इम्पार्शियल, यानी कि स्वार्थहीन होना, पक्षपात किए बिना। ओके, सो इम्पार्शियल का मतलब होता है स्वार्थहीन। तो अब इसका मीनिंग अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, एग्जाम्पल्स देखेंगे तो चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। तो सबसे पहले एग्जाम्पल्स देखते हैं Uninterested के, जिसका मतलब होता है नॉट इंटरेस्टेड, यानी कि इंटरेस्टेड नहीं होना। So first example, I am uninterested in this trip. मैं इस यात्रा में शामिल नहीं हूँ या मुझे इस यात्रा में रस नहीं है। Okay, another example, she is currently uninterested in joining your team. वो फिलहाल आपकी टीम में शामिल होने के लिए तैयार नहीं है या उसको शामिल होने में रस नहीं है। ओके, सो Uninterested का मतलब होता है सिंपली नॉट इंटरेस्टेड. तो अब देखते हैं Disinterested के एग्जाम्पल्स। तो Disinterested का मीनिंग होता है इम्पार्शियल, यानी कि स्वार्थहीन होना, नॉट टेकिंग साइड्स यानी पक्षपात नहीं करना। तो example is the referee must be a disinterested party. Referee जो है वो पक्षपात नहीं करने वाला पर्सन होना चाहिए या तो स्वार्थहीन पर्सन होना चाहिए। Another example, we are struggling to find disinterested person to find out who is guilty. यानी कि हम लोग बहुत ज़्यादा जो है कि संघर्ष कर रहे हैं एक ऐसा पर्सन को ढूंढने के लिए जो कि किसकी गलती है वो स्वार्थहीन तरीके से बता पाए। ओके, तो सिंपली Disinterested का मतलब होता है स्वार्थहीन होना या पक्षपात नहीं करना। तो यहाँ पर मैंने आपके सेल्फ असेसमेंट के लिए कुछ क्वेश्चंस रखा है, तो कोशिश कीजिएगा इनके खुद से आंसर्स करने की, और चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। सो आई होप आज का वीडियो आपको काफ़ी यूज़फुल लगा होगा। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके आपके आंसर ज़रूर बताइएगा। तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर कर दिएगा। तो मिलता है दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.